ओके हले वरिवन वेलकम यूओ अलेट लोकेसर अलिम्टेट इस्टडी जॉन कल हमने वेक्टर का चैप्टर स्टार्ट किया था हिंदी माध्य माध्य माध्यमिक शमनल भोपाल के लिए और आए आज आंगे पढ़ते हैं वेक्टर के चैप्टर में और हम इसको पहले अधिया कि वेक्टर क्या होता है दैन इसके बाद मैं आपको दिख अनुपाद बताएं पे hè आपको सांगे से परिक्षावोध मैं आप आपको ग्रूप में डाल दिये, आपको डाउनलोड कर लिजे, साम्त में आपको ग्रूप में पड़ी हुई है, उससे आसानी हो जाएगी आपको, जगर जदर question complete करेंगे, पहला सदिस आपके सामने दिया गया है, सदिस A दिया है, B दिया है, C दिया है, A प्लस B प्लस C का माइनस का केक है, तो इसका मॉड निकालोगे, 0 का स्क्वेर, 0, 4 का स्क्वेर, माइनस 4 का स्क्वेर, 16, और माइनस 1 का स्क्वेर, एक तो आंसर आगया, रूट 17, अगला question देखे, अगला question कह रहा है, कि दो सदिसों के योग फल के अनुदिस मातरक सदिस, मतलब एक, दोनों स इसके बाद कह रहा है, कि सदिस ए के अनुदिस एक सदिस ग्याद करो, जिसका परिमार साथ ही काई है, मतलब इसके अनुदिस एक सदिस निकालना है, जिसका परिमार साथ ही काई है, तो क्या करोगे, पहले आप एक अप निकालोगे, क्योंकि वो उसके अनुदिस ही काई सदिस होगा और उसका साथ से गुणा कर दो तो साथ कदम का सदिस निकलाएगा इसके बाद अपने पास में यह रिखिये निकाल लिया अब इसके बाद कहा रहा है कि सिद्ध करो कि यह दोनों सन रेखिये हैं तो कल मैंने बताया था कि दो वेक्टर अगर एक ही रेखा में होंगे तो वह यकीनल पैरलल होंगे और जो पैरलल का गुढधर्म हुआ करता है पैरलल का दो वेक्टर अगर ए और भी आपस में पैरलल है तो नोट कर लिजे अगर दो सदिस ए और भी आपस में पैरलल है जिसमें पहला सदिस आपके पा अपस में parallel है तो parallel की condition हुआ करती है A समानांतर अगर B सदिस्क होगा तो condition बनीगी इनके अनुपात समान उपात में होंगे तो A1 upon A2 equals to B1 upon B2 equals to C1 upon C2 ये condition बनीगी आपकी parallel याने समानतर होने की ठीक है और अगर parallel संरेक हैं तो जो संरेक होंगे वो समानतर होंगे संरेक का मतलब एक ही रेका में अगला देखिए दिक कोजयाय निकालना था बहुती सरल सवाल था दिक कोजयाय मैंने आपको बताया था किसी का इकाई सदिस निकाल लो और इकाई सदिस के जो कोने बनते हैं क्या कहलते हैं? क्या कहलते हैं, क्या कि ऐसकी दिक को जयां कहलती है, था रिपीट हो छुका है, फिर से तो दुबारा हो चुका है, इसको भी एग बार कर चुके हैं, लोग देन इसके बाद इसकी दिक को जाए तो भाई अपने निकाल ही दी रिपीट हो गया ओके फिर से यह रिपीट हो गया उपर वाला क्वेशन question number 5 तक कर चुके थे अब करना question number 6 देखे कह रहा है कि यदि A सदिस इतना दिया है B सदिस इतना दिया गया है तो A minus B का मान मतलब दोनों का कैसा है व्योकलन करना है minus करना है तो बहुत ही simple है A सदिस में से B सदिस को minus कर दीजे संगत पाल्टों को घटा दीजे तो आपके पास आजाएगा answer अगला question देखे A दिया B दिया है तो आपको 2A minus B निकालना है तो क्या करो 2 के साथ पहले A का गुणा कर दो तो 2A बन जाएगा और B को minus करके मॉड ले लो तो 2A minus B आ गया देन इसके बाद ये सदिस दिया गया है कि लपरस्पलमवत है अब यहाँ से हमको topic change करने के जरूरत है और जिसका नाम आज हम पढ़ने वाले हैं नाम है सदिसों का गुणन ओके तो heading बना लीजिए आज की topic है सदिसों का गुणन product of the vector तो हम सदिसों का गुणन पढ़ने वाले हैं तो बच्चों सदिसों का गुणन दो प्रकार से परिवासित होता है मतलब जैसे हमारे पास दो सदिस हैं याद रखेगा एक सदिस हमारे पास A है और एक सदिस हमारे पास B है और दोनों सदिस की प्रवत्ती कुछ इस प्रकार है कि दोनों बाहर की ओर जा रहे हैं तो अगर दोनों सदिस बाहर की ओर जाते तो उनके बीच का कॉन जो होता वो थीटा लिया जाता है अगर एक बाहर जाएगा एक अंदर जाएगा तो कॉन थीटा नहीं लिया जाएगा ठीक ना तभी कॉन गुणन परिभासित होते हैं एक गुणन परिभासित होता है जिसका नाम है अधिस गुणन अधिस गुणन देखो भी अधिस गुणन क्या होता है एक अधिस गुणन यह होता है कि अगर दो सदिस का आप गुणा करो दिशा गुणे दिसा बराबर एक ऐसी राशी आ जाई ज में साहत गुड़ा करते हो और जो आने वाली राशी होती ही वहook वी क्या होती है। शदित रासी तो ऐसे प्रकार में करते हैं सब्सक्राइए अधिस्ट तो प्रकार के गुरण है हमाँ पास में यहां पी एक है अधिस्ट cross product या हिंदी मोलते हैं वजर्गुडन ओक हिंदी में से वजर्गुडन बोलते हैं बट पूरी दुनिया में इसको इंग्लिज में चनल्स जो बोलते हैं cross product मैं भी बहुत जगे हैं इसका cross product ही इस्तेमाल करूंगा चलिए तो आईए अब पढ़ते हैं दो सदिसों के अधिस गुड़न की परिभासा पहले अधिस गुड़न कम्प्लीट करेंगे फिर सदिस गुड़न कम्प्लीट करेंगे तो दो सदिसों के अधिस गुड़न की परिभासा तो अदिस गुडन की परिभासा कहती कि अगर आपके पास दो सदिस हैं A और B तो इसका अदिस गुडन होता है पहले सदिस का परिमान दूसरे सदिस का परिमान और दोनों के बीच के एंगल का cost ठीटा बिलकुल दोनों के बीच के कोण का cost सदिस a.b बराबर mod a mod b cost theta यह formula note कर लिजे सदिस a.b a और b का dot product बराबर होता है mod a mod b cost theta यह होता है दो सदिसों का बिंदू गोडन ठीक है ना a.b बराबर mod a mod b cost theta आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि कल मैंने बताया था कि आप mod a को directly a लिखो तो a ही count होगा mod b को b लिखो तो b ही count होगा cost theta yes कोई प्रॉब्लम है hello श्री कुछ पूछना है ओके so a.b equal to होता है mod a mod b cost theta और यह a into b cost theta आचुका है आपके पास में dot product के रूप में इसको याद कर लिजे अब देखें इससे एक और भदपुड फार्मूला बनता है दो सदिसों के बीच का कोण अगर आप यहाँ से cost theta को रोक लेते हो तो cost theta को रोक लेते हो तो a.b upon mod a mod b तो यह फॉर्मूला आपको देगा दोनों सदिसों के बीच का कोण देदेगा तो यह फॉर्मूला बहुत important है दोनों सदिसों के बीच का कोण के लिए दोनों सदिसों के बीच के कौन के लिए ये फॉर्मूला बहुत इंपोर्टेंट है अब देखे अब एक सिस्ट में स्पेशल केस बनाता हूँ मैं अगर दोनों सदिस एक दूसरे के लंबवत हो माल लिजिए सदिस A है और इसके लंबवत दूसरा सदिस इस पर B है तो दोनों के बीच का कौन कित्ते डिगरी है 90 डिगरी है इस सबस्था में अगर आप इसका गुडन करेंगे तो A.B बराबर A का परिमाड B का परिमाड कौस कित्ते डिगरी 90 और कौस 90 कितना होता है 0 तो कुल में लाके एक कंसेट बना लिजिए कि तो A.B कुल डो कितना आएगा 0 आएगा तो डॉट परिमाड जीरो हो जाएगा अगर दो सदिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो तो डिरेक्ली आपसे पूछ लिया जाएगा दो चीजे बनती यहाँ पे कि अगर दोनों परपेंडिकुलर है तो डॉट पूडक क्या होगा तो पहली चीज अगर थीटा 90 डिग्री दिया हुआ है तो A.B कितना होगा 0 होगा दूसरी चीज अगर बूला गया है कि अगर A.B 0 है A.B 0 है और साथ में A का परिमाड 0 नहीं है B का परिमाड 0 नहीं है तो बताओ क्या 0 होगा तो आंसर थीटा इस इकल टू पाइबाइ 2 होगा मतलब A.B अगर 0 है तो थीटा इस इकल टू पाइबाइ 2 हो सकता है और अगर थीटा इकल टू पाइबाइ 2 है तो A.B भी क्या होगा 0 होगा यह दो चीजें थोड़ी काम की हैं, इनको आप याद रखिए, यह important है, very very important, अब इसके बाद हमारा अगला टॉपिक आता है, dot product of unit vector, इकाई सदिस का unit vector, ओके तो अगला टॉपिक हमारे पास है, dot product of unit vector, यानि इकाई सदिस का बिंदु गुडन, dot product यानि बिंदु गुडन, तो भहिया, इकाई सदिस का बिंदु गुडन मतलब कौन सा, आप लोग सब लोग जानते हैं कि हमारे पास fundamental तीन इकाई सदिस होते हैं, जिनको निर्दे साक्ष इकाई सदिस आप बोल सकते हैं, एक्छ अक्छ के अनदिस जो इकाई सदिस होता, उ अभी मैंने रूल पढ़ाया, a.b का रूल क्या होता है, mod a, mod b, cos theta, तो mod a मतलब पहले सदिस का mod, mod b मतलब दूसरे सदिस का mod, और cos theta मतलब दोनों के बीच का कोण, खुद का खुद के साथ कोण कितना होता है, जीरो डिगरी, तो cos 0, तो mod i, एकाई सदिस का मापां कितना होता 1, a भी हो गया कितना 1, और cos 0 का मान कितना 1, तो 1 into 1 into 1, आंसर कितना आएगा, 1, तो एक आपको logic पता चल गया है यहां से, कि चाहे icap.icap करो, या jcap.jcap करो, या kcap.kcap करो, आंसर हमेशा कितना आना है, 1, तो अगर 21 सदिस आपके पास समा नवस्था में है, icap.icap, jcap.jcap, kcap. jcap.kcap, तो इन सब का गुडन कितना आएगा, 1 आएगा, बोलो, clear हुआ, अब इसके बाद बात करते हैं, कि अगर 21 सदिस समान नहीं है, अगर लंबवत 21 सदिस हैं, तो उनका गुडन कितना होगा, ध्यान से देखे, लंबवत 21 सदिस में, आपके पास में, मैं 1 सदिस ले ले रहा है, 90 degree, तो यदि मेरी, मैं करना चाहूँ, icap.jcap, तो क्या आएगा, mod पहला vector, mod icap, mod jcap, और दोनों के बीच का कोण कितना है, 90 degree, तो icap.jcap equal to कितना जाएगा, 1 into 1 into cos 90 कितना होता है, 0, तो answer कितना हो गया, 0, तो कुल में लाके हमारे पास logic क्या होगा, कि जो perpendicular unit vector, जो लं कितना हो, कितना हो, 0, मतलब, अगर दो सदिस सेम सेम होंगे, तो उनका बिंदू गड़न कितना होगा, 2 इक आई सदिस, और अगर अलग-अलग लंबवत होंगे, तो उनका बिंदू गड़न कितना होगा, 0 होगा, ओके, तो common concept بना करकर लख लीजिए, कि i.iccap, j.j cap, सबकी value किती होगी 1 और अगर आप i.j cap करोगे या j.k cap करोगे या k.i cap करोगे सबकी value किती होगी 0 और एक बात मैं आपको यहाँ पर और बताना चाहता हूँ बच्चों कि जो बिंदू गुडन होता वो cram win manium को follow करता है cram win manium मतलब उल्टा पुल्टा एक समान यानि कि a.b कर दो या b.a कर दो इसमें कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है क्यों नहीं फर्क पढ़ने वाला है क्योंकि आपका उत्तरिक constant value अचर आता है और अचर से कोई फर्क नहीं पढ़ता है ठीक है ना तो a.b equal to b.a मतलब कि सदिस का जो गुड़न होता है कौन सा गुड़न dot product यानि बिंदु गुड़न ये question exam में पूछा भी जा चुका है कि सदिस का बिंदु गुड़न क्रम win manium को पालन करता है सत्य या असत्य तो बिलकुल सत्य है कि जो सदिस का गुड़न होता है बिंदु गुड़न वो क्रम win manium को पालन करता है a.b equal to b.a तो ये था आपका बिंदु गुड़न के बारे में पूरी चीज़े हो चुकी है अब हम दो सदिसों का बिंदु गुड़न देखेंगे कैसे सदिस है इसको जूम करके अच्छे से ये पूरा का पूरा पार्ट नोट करिए दो मिनिट आपके पास है चलिए देखें अगला कुश्चन है अगर a equal to 2i के प्लस j के प्लस k पेक और b equal to अब देखें यहाँ पर पहले तो इस कुश्चन को डिसकस करने के लिए मुझे पहले यह बताना पड़ेगा कि दो सदिसों का बिंदो गुडन किस के रूप में कंपोनेंट के रूप में तो कंपोनेंट के रूप में आपको गुडन पढ़ाना है मुझे तो कैसे करेंगे देखें तो अगर आपके पास पहला सदिस है A सदिस equal to अब इसको देख लो A सदिस कैसे होगा जैसे अभी मैंने बताया था कि दुनिया में कोई भी सदिस होता उसके तीन घटा को थे X, Y, Z तो A सदिस के तीन घटा के AX, I cap, AY, J cap और A, Z, K cap कल बात हुई थी AX, AY, AZ को क्या बोलते हैं अपन लोग दिक अनुपाद बोला करते हैं न यह हो गया AX, AY, AZ पहला सदिस और दूसरा सदिस आपके पास जो B है that is equal to BX, I cap, plus BY, J cap, plus BZ, K cap तो अब आपको दोनों का बिंदु गुणन निकालना है A dot B तो कैसे होगा दोनों का बिंदु गुणन A dot B पहले लिख दो आप इसको AX, I cap, plus AY, J cap, plus AZ, K cap dot BX, I cap, plus BY, J cap, plus B, Z, K cap, अब दोनों का बिंदु गुणन करेंगे तो कुछ तरीके से करेंगे AX, I cap, into B सबसे पहले I cap बाले को I cap से multiply करो, तो आपको पता है I cap dot I cap कितना होता है? one होता है तो यह क्या बन जाएगा? यह बन जाएगा AX, BX, फिर I cap वाला J cap के साथ multiply होगा तो कितना बन जाएगा? zero और फिर I cap वाला K cap के साथ multiply हो जाएगा तो zero, फिर BX अब पिर A Y वाले को करोगे तो ay वाला i cap के साथ 0 हो जाएगा बढ़ j cap के साथ कितना होगा 1 तो यह बन जाएगा अपने पास ay by और last में az bz तो condition क्या बन गई आपके पास dot product दोनों का a dot b equal to ax bx plus ay by plus az bz तो यह है dot product दोनों सरीसों का मतलब क्या होता संगद पद गुणे में चले जाते हैं बहुत ही आसान है आद रखना मतलब संगद पद जो x वाले है वो x के साथ y वाले y के साथ z वाले z के साथ मतलब ये वाला पद ये वाला पद और ये वाला पद आपको क्या करना है गुणा करना है a dot b से ठीक है न अब देखिए आपको पता है कि अगर 2 सदिस एक दूसरे के लंबवत है तो a.b का मान कितना होता है 0 तो अगर दो सदिस एक दूसरे के लंबवत है तो a.b का मान 0 है इसलिए अगर ये दोनों सदिस जो आपस में मैंने आपको दिखाए ये दोनों सदिस अगर ये दोनों सदिस हापस में लंबत होंगे तो इनके गुड़न का मान कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा तो condition क्या बनेगी condition बनेगी ax bx plus ay by plus az bz equal to कितना जीरो नोट कर लिजे अगर दोनों सदिस एक दूसरे के लंबत है तो ये income जीरो हो जाएगा मतलब दोनों सदिस लंबत होने पर बिंदो गुड़न इस तरीके से जीरो हो जाएगा तो ये हुआ आपका dot product complete dot product में कई बार dot product के अनुपरियोग आ जाता है कि dot product का अनुपरियोग क्या है कैसे आता है dot product का अनुपरियोग देखे dot product का अनुपरियोग आता है car ये निकालने के लिए car ये निकालने के लिए car का formula क्या होता है car ये बरावर होता है w is equal to f.s तो आपको बल दिया रहेगा और आपको विस्थापन दिया रहेगा तो करना कुछ नहीं है, और अर यहाला, तो कारे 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 निकालने को आ जकर works, updated टू का रगंगा निगता अब मताया है, तो कई बार निकालने को आ जाता है, तो कारे का फार्मुला होता W equal to F dot S एक और हला कि वो आएगा नहीं फिक्र फिजिक्स में है power is equal to होता बच्चो F dot V मतलब बल गुणे वेग का बिंदू गुणन जो होता वो होता power power यानि शक्ती हला कि इतना difficult deep में नहीं जाएगा अब आजाए ये questions करते हैं बोलो इतना clear हो गया सबको समझ में आ गया इतना चलिए next concept देखते हैं श्री तुम्हाई आवाज नहीं आ रही समझ में नहीं आया क्या कोई दिक्कत है चलिए अगला concept देखते हैं अगला concept कह रहा है कि अगर दो सदिस एक दूसरे के लंबत हो अभी अभी मैंने बताया था अगर दो सदिस एक दूसरे के लंबत होते हैं तो दोनों का dot product कितना होता जीरो होता है तो ये सदिस पहला ये सदिस दूसरा दोनों का dot product A dot B बराबर 0 कर दो A1 A2 B1 B2 C1 C2 बराबर 0 कर दो lambda कमान उगल देगा question lambda कमान निकाल लेंगे क्योंकि 0 से तुलना करोगे lambda आ जाएगा अगला question है सिद्ध करो की परस्पल लंबत है परस्पल लंबत है तो dot product किस के कल होना चाहिए 0 के कल ये देखो बिंदू कुनन किस के कल हो गया 0 के time pass question अगला फिर से कहरा कि सिद्ध करो लंबत है अगला कहरा सिद्ध करो लंबत है तो P का मान, lambda का मान, K का मान, नाम बदल बलगर मान गयात करवाएंगे गयात कर लो लो भाई साब कहरा सदिसों के बीच का कोण गयात करो अगला, दो सदे सो में कोळा की कोजिया ग्यात करना है। थे टावरी नहीं निकालना है, अगला क्वेश्चन है, बिन सदे से तने, इतने का अधिस खुड़न फल तथा उनकेम बीच का कुर गयात कर तो पहले अधिस गूरन फल गयात करना है, तो अधिस खुड़न फल एवन, ती सिवन, सीटू करके 6 आ गया, और इसके बीच का कॉर बोलो, डन बन जाएगा ना, चली, अब एक concept आपको नया पढ़ाते हैं, जिसका नाम है, दो समान सदिसों के बीच का गुडण, बिंदो गुडण, आपके पास दो समान सदिस हैं, मगर वो इकाई सदिस नहीं है, कोई भी दो समान सदिस हैं, ये सदिस A है, और इसका सदिस A क A के साथ बिंदो गुडण करते हैं, मतलब मैं A.A निकाले जा रहा हूँ, बच्चो, A.A को वेक्टर की वहासा में A स्कुएर भी बोला जाता है, ओके, तो आपको कभी A स्कुएर आ जाए, तो क्या है हुआ, A स्कुएर का मतलब होगा A.A, A स्कुएर का मतलब होता है A.A, आए इसको खोलते हैं, तो कि A.A या A का स्कुएर क्या होगा, तो अभी मैंने पढ़ाया था, कि सदिस, गुने सदिस, A.B बरावर मौड A, मौड B, कॉस्ट थीटा, तो भाई यहां पर मौड A, पहला, मौड B की जगए भी मौड A ही खेल रहा है, और कॉस्ट थीटा, खु दो सदिसों का समान सदिसों का गुडन फल, उसके मापांक के स्कुएर के बरावर होता है, मतलब एक बहुत अच्छी प्रमे है, कि सदिस का वर्ग बरावर सदिस के परिमाण का वर्ग, नोट कर लो, जितना भी अगर आपकी एक्जाम में डिफिकल्ट कोश्चन आया, समझ लो, यही आपकी मदद करेगा, क्या, लिख लो, सदिस का वर्ग बरावर सदिस के परिमाण का वर्ग, सदिस का वर्ग बरावर सदिस के परिमाण का वर्ग, यह आपकी बहुत मदद करेगा, सदिस का वर्ग इकल्टू सदिस के परिमाण का वर्ग, दन चली तो यह बहुत इंपोर्टेंट है अब आईए चलते हैं अगला क्वेश्चन अगले क्वेश्चन में देखे क्रॉस प्रोड़क्ट आ चुका है तो मुझे आपको इसको समझाने के लिए क्रॉस प्रोड़क्ट पढ़ाना पढ़ेगा ठीक है ना क्रॉस प्रोड़क्ट पढ़ाना पढ़ेगा तो क्रॉस प्रोड़क्ट हमारा हुआ करता है क्रॉस प्रोड़क्ट तो हमारे पास बिंदू गुड़न हो चुका है अब इसके बाद हम आते हैं दूसरे प्रकार के गुड़न पे जिसका नाम होता है cross product जिसे हम वज्जर गुड़न भी बोलते हैं तो अगर A cross B हमें करना है तो सदिसों का कुछ ऐसा गुड़न की सदिस गुड़न सदिस पिछले बार देखा था सदिस रासी गुड़न सदिस रासी इक्वल टू अदिस रासी परन्तू इस बार सदिस गुड़न सदिस इक्वल टू सदिस तो दो सदिसों का कुछ इस प्रकार गुडन किया जाए कि बनने वाला गुडन भी सदिस रासी हो ऐसे गुडन को हम बोलते हैं अब A क्रॉस B का मतलब समझो A क्रॉस B का मतलब physics से निकलता है और A क्रॉस B का simple मतलब है कि सदिस A को सदिस B की तरफ घुमाओ मान लो ये आपके पास में सदिस A है और ये सदिस B है और इसके बीच का एंगल ठीटा है तो आप अपनी मुबाइल स्क्रीन की तरफ नीचे की तरफ A की तरफ उंगलियां रखिए अपने दाएं हाथ की उंगलियों को चारों उंगलियों को A की तरफ जमाईए स्क्रीन में जैसे मुबाइल है और फिर उसको B की तरफ घुमाईए रोटेट करिए तो देखे आपका अंगूठा एक दिसा में जा रहा होगा तो जनरली लोगों का अंगूठा बाहर की तरफ जा रहा होगा जा रहा है की नहीं जा रहा है आप A को B की तरफ घुमा रहा है तो आपका अंगूठा बाहर की तरफ निकल रहा की नहीं निकल रहा अगर आपका मूबाइल सामने रखा हुआ है किसी दिवार बगएरे में टिका हुआ है तो आपका अंगुठा बाहर की तरफ आएगा और यदि लेटा हुआ आपका मुबाइल रखा हुआ है जमीन पे तो उपर जा रहा होगा अगर आप जुक के पढ़ रहे है और मुबाइल फ्लैट रखा हुआ है कहीं पर तो आपका अंगुठा उपर जा रहा हो कुलमी लाकर के ये है कि A क्रॉस B ये जो A को B की तरफ घुमाने पर जो सदिस आपको प्राप्त होता है उसे बोलते है A क्रॉस B तो A क्रॉस B क्या है ऐसा सदिस जो A से B की घुड़नन की दिसा में प्राप्त होता है जो A को B की तरफ घुमाने पर प्राप्त होता है उसको हम बोलते है A क्रॉस B यस तो ये हमेशा ये देखो ये किसके लंबत होता है ये दोनों सदिस ये A और B के तल के लंबत होता है ये A है और ये B है और ये A से B से बनने वाला तल है और आप देखिए कि ये A, B से बनने वाले तल के लमवत होगा A क्रॉस B जो होता है ये A और B से बनने वाले तल के लमवत हुआ करता है ठीक है? तो कुल मिला कि आप ऐसा कह सकते हो कि आपके पास में यदि ये सदिस A है और आप सदिस A को सदिस B की तरफ इस तल में घुमा रहे हो तो ये A और B से बनने वाला तल है तो जो N कैप जाएगा वो दोनों के ही लमवत जाएगा A cross B, N cap नहीं तो जो A cross B सदिस जाएगा वो दोनों ही तल के ये तल है, इस तल के लंबवत सदिस बनेगा A cross B अब A cross B का मान कितना होता है बच्चों, ये ध्यान रखो हाँ, याद रखिएगा यहाँ पर जो कोण है A or B के बीच का, वो कितना है भाई साब ये कोण जो है, ये कोण आपको लेना है थीटा, ये कोण आपको लेना है थीटा अब हम पढ़ते हैं कि A और B के बीच का, A cross B कितना हुआ करता है, तो A cross B का फॉर्मूला याद करें, A cross B का मतलब मौड A मौड B दोनों के बीच का साइन जो थीटा कोण है, उसका साइन और साथ में, भाई देखो A cross B कैसी रासी, सदिस रासी है तो ये मौड ये क्या आगया, अदिस ये भी क्या आगया, अदिस ये भी क्या आगया, अदिस अब कोई तो होना चाहिए ना, जो इसको दिसा दे तो इसको दिशा देने के लिए आप एक 51 सदिस चुनते हैं और वो 51 सदिस किसका होता है A-Cross-B की दिशा का 51 सदिस उस 51 सदिस को हम बोलते है N-cap एस 51 सदिस को बोलते है N-cap तो A-Cross-B का पूरा फार्मूला Mod-A, Mod-B, Sin-Theta, N-cap N-cap क्या होता है बच्छो N-cap होता है A x B की दिशा में इकाई सदिस Yes N-cap क्या होता है A x B की दिशा में इकाई सदिस और आप जानते हैं कि किसी का इकाई सदिस कैसे निकालते है अगर आपके पास कोई सदिस C है तो C का इकाई सदिस कैसे निकालते हो C-cap equal to सदिस C upon उसका मापांक तो यहां पर आप किसका इकाई सदिस निकाल रहे हो A क्रोस B का तो A क्रोस B का इकाई सदिस कैसे निकलेगा वह सदिस और अपॉन में उसका मापांग यह बहुत important formula है यह क्या है इकाई सदिस A क्रोस B की दिस्षा में इकाई सदिस कैसे निकलेगा वह सदिस upon उसका मापां churches लिख लीजिए A क्रらस B की दिस्फा में जो मापांग 31 सदिस आएगा वो यह आएगा ने आपको बता दिया कि A क्रोस B क्या हुआ करता है A क्रॉस B के बाद हमने आपको A क्रॉस B की दिस्फा में आपको मापांग हमने आपको अब इसके बात करते हैं कि A x B की मदद से दो سदिसों की बीच का कोड कैसे निकालते हैं आईए दो सदिसों की बीच का हम कोड निकालके दिखाते हैं तो हमारे पास जो formula है वो formula हमें पास फिर से लिखता हूँ कि भई मेरे पास formula है सदिस A x B बराबर A का मापांक B का मापांक Sine Theta और N Cap ये मेरे पास सदिस है मैं क्या करता हूँ मैं दोनों पक्ष का परिमार दे लेता हूँ मौड लगा देता हूँ तो मैंने इधर का मौड लगाया भई A का तो अल्रेडी मौड है मौड के उपर मौड लगाने की जरूरत होती नहीं कुछ तो मौड A है ये भी B का मौड है Sine Theta का मौड लग जाएगा Sine Theta का मौड और N Cap का मौड देखो बच्चो N Cap का मौड 21 सदिस का परिमार कितना होता 1 होता है तो इसकी value किती हो गई 1 हो गई तो बच्चा क्या आपके पास मौड A मौड B Sine Theta का मौड इंटू किता 1 और इधर क्या चल रहा है A क्रॉस B तो Sine Theta Is Equal To A क्रॉस B Upon मौड ओफ A क्रॉस B पेटा ये जो आपके पास आ चुका है ये दोनों सदिसों के बीच का कौन है है ना सौरी गलत लिग दिया मैंने भाई साब इसको सही करूँगा फॉर्मुला गलत लिग दिया है इसको सही करना पड़ेगा चलो अब सही करते हैं तो क्या बनेगा मौड ओफ A क्रॉस B अपॉन मौड A और मौड B एक कॉल डू क्या आएगा साइन थीटा का मौड साइन थीटा का मौड मतलब धनात्मक मान और धनात्मक मान साइन थीटा का कब होता है धनात्मक मान आपका साइन थीटा का जब होगा जब आपके पास एक्यू टेंगर निकलेगा ठीक ना तो खेर इस फॉर्मूले को नोट कर लिजे ये दो सदिसों के बीच का कोण है साइन थीटा के पदों में इसके पहले हमने कॉस थीटा निकाला था क्या निकाला था कॉस थीटा बराबर ए डॉट भी अपॉन मॉड ए मॉड भी ओके ये ये इंपोर्टेंट था कॉस वाला ये कम इंपोर्टेंट बट फिर भी आपको जानना चाहिए है ना फिर विए आपको जानना चाहिए इस तरह मैंने साइन थीटा का भी फॉर्मूला करा दिया गोलो समझ में आ गया सब को चलो चैनल क्लिए है हाँ तो यह sin theta का mod हो चुका है अब देखिए अगला topic है cross product of unit vector heading है cross product of unit vector मतलब की इकाई सदीसों का वज्र गुडन इकाई सदीसों का वज्र गुडन इकाई सदीसों का वज्र गुडन अभी आपने देखा था इकाई सदीसों का आपने क्या देखा था इकाई सदिसों का आपने देखा था dot product याने की बिंदू गुडन अब आप देख रहे हैं इकाई सदिसों का वजर गुडन तो चलिए आपके पास एक इस आई सदिस है i cap और एक आपके पास j cap है तो i cap को j cap से cross करना मतलब i cap को j cap की तरफ घुमाना अब logic समझो बिटा x अच्च के अनदिस इकाई सदिस क्या होता है i cap और y अच्च के अनदिस इकाई सदिस क्या होता है j cap अब आप एक काम करो अपने दायने हाथ की उंगलिया निकालो और उंगलियों को पहले के सच्च की दिसा में रखो चारों उंगलियों को x अच्च की द सामें उंगलियों को घुमाओ देखो तुम्हारा अंगूठा बाहर आ रहा होगा जी हां मतलब दोनों के लंबवत जो सदिस इकाई सदिस बनेगा वो क्या बनेगा के कैप मतलब यदि आप आई को जे की तरफ घुमाते हो तो आई क्रोस जे के लिए जो एन कैप बनेगा वो क क्या बनेगा आपका के कैप लंबवतिक आई सदिस तो इस तरीके से यह इसको यदि मैं ओपन करूं कौन सी परिभासा से एक क्रोस बी बराबर एका परिमार बी का परिमार साइन ओफ थीटा और किता एन कैप यदि इस फॉर्मूले से ओपन करो तो मॉड आई कैप मॉड ज इंटी बी वन और यह कितना हो गया के कैप तो के कैप आन सर आ गया आई कैप क्रॉस जे कैप एककोल टू के कैप मतलब अगर आप आई को जे की तरफ घुमाओगे तो क्या मिलेगा आपको के मिलेगा अब बच्चो इसकी उल्टी फेलिंग पकड़ो अभी आपने आ इको ज आप जे को आई की तरफ गुमा बच्चो तो चलो देखते हैं जे क्रेस जे केप क्रोस आई क्या होगा अगर आप जे को आई की तरफ घुमाओगे तो आप उगलियों को उल्टे तरफ से मोड़ों तो देखो आपका अंग उठा पीछे जाएगा मतलब अब आपका जो साइन एंगल अभी बी 90 डिग्री है और K-CAP की जगे क्या यूज होगा माइनस K-CAP तो J-CAP क्रॉस I-CAP एकल टो कितना हो गया सब कुछ 1 हो गया यह भी 1 यह भी 1 यह भी 1 किवल क्या बचेगा माइनस K-CAP तो एक बहतरीन लॉजिक हमारे सामने है कि सदिस जो होते है वो गुड़न में करम विनमेनियम का पालन नहीं करते है मतलब A क्रॉस B जो होता है वो B क्रॉस A के बराबर नहीं होता है क्योंकि आपने देखा है कि अभी आपने देखा I कैप ठोस J कैप कितना आया वो B x A का क्या होगा रिनात्मक होगा ध्यान से देख लो एक आ रहा है के कैप और एक आ रहा है माइनस के कैप तो A x B की दिसा जो होती है वो B x A के उल्टे होती है देखा भी आपने प्लस के कैप उपर जा रहा था और माइनस के कैप नीचे जा रहा था तो ये कहलाता है वज ट्रेक होती है clockwise circle बना लेते हैं यह है i cap यह है j cap और यह है k cap और rule चलता है अगर i को j से cross करोगे तो आपको k मिलेगा जे को k से cross करोगे तो आपको i मिलेगा मतलब j cap cross k cap equal to i cap और अगर k से i को cross करोगे k cap cross i cap तो आपको j मिलेगा बट यदि आप इस rule के against चलते हो उल्टा चलत हो जैसे कि आपने कहा कि मैं j से i चलूँगा तो j cross i तो आपको क्या मिलेगा minus k cap तो सारे की सारी चीजें पलट जाएंगी तो इस rule का ध्यान रखिएगा इस तरीके से आप cross product handle कर सकते हो तो यहां पर मैंने आपको cross product बता दिया ठीक है अब देखें दो same vector आपके पास में है मतलब अभी तक तो आपने कैसे लिए अपने perpendicular vector लिए थे i cap और j cap अब देखते हैं अगर दोनों समान vector हो याने i cap cross i cap तो कितना होगा answer तो i cap cross i cap में कैसे लगेगा देखें mod a mod b sin theta खुद का खुद के साथ angle कितना होता है 0 degree और sin 0 की value 0 होती है तो आगे कुछ करने की जरूरत होती नहीं है n cap n cap गोली मारो सीरे कितना हो गया i cap cross i cap equal to कितना हो गया 0 vector मतलब समान सदिसों का बिंदो गुड़न कितना होगा 0 होगा लिख लिए copy में कि कोई भी समान सदिस इकाई सदिस कुछ भी होंगे उनका बिंदो गुड़न कितना होगा 0 क्योंकि sin theta पे depend करता है और sin 0 की value किती होती है 0 होती है तो sin 0 की value 0 होने के कारण दो सदिस खुद के साथ 0 कोण बनाएंगे है ना इसलिए उनका बिंदू गुड़न बोल गया क्या मैं क्रॉस गुड़न बिंदू नहीं क्रॉस गुड़न बिंदू गुड़न तो आप देख चुक है ना i cap dot i cap कितना होता था one होता था मैं क्रॉस गुड़न की वज्र गुड़न की बाते कर रहा हूं तो वज्र गुड़न में i cap cross i cap equal to 0 इसी तरीके से j cap cross j cap equal to 0 k cap cross k cap equal to 0 तो देख लिए आपने बना लेते हैं अपने एक बार है ना क्या क्या पढ़ लिए आपने देखे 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 आई cap cross i cap equal to 0 तो जो जो पढ़ लिए हमने i cap cross i cap करो j cap cross j cap करो या k cap cross k कैप करो एक कल्डू कितना हो जाएगा जीरो चली तो यह देख लिए आपने यह हो गया हमारा क्रॉस प्रॉडक्ट यहां पर क्रॉस प्रॉडक्ट हमारा फिनिश हो जाता है अब इसके बाद एक इच्छी जवर बज जाती है कि अगर आपके पास दो सदिस दिये गए हैं पास दूसरा सदिस बी कल्टू बी एक्स आई कैप प्लस बी वाई जे कैप प्लस बी जड के कैप और आप दोनों को आपको क्रॉस पूडक्ट करना है एक क्रॉस बी करना है कैसे नहीं कालोगे देखो यहां पर आई कैप यहां पर जे कैप यहां पर के कैप और यहां पर ए AX, AY, AZ और BX और BY और BZ और आपको सार्निक तो open करते बनती है तो सार्निक का मान open कर दीजी I cap, J cap, K cap, AX, AY, AZ और BX, BY, BZ करके आप A cross भी निकाल सकते हैं तो यहाँ पर cross product जितना हमारे सलेबस में है उतना अपन को काम चल जाएगा अगले question के लिए मुझे पहले जैसे यह जो question दिया गया है इसके लिए में आपको एक theorem पढ़ानी पड़ेगी देखे, mode of A cross B आपसे पूछा गया है यहाँ पर mode of A cross B पूछा गया है बहुत ही प्यारा question है, mode of A cross B अपन कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ mode of A cross B कैसे करते है mode of A cross B का हमको mode निकालने को बूला गया ठीक है न? चली कह रहा है, A का mode 10 है, B का mode 2 है, A.B का mode 12 है तो A cross B का mode कितना होगा? बहुत ही अच्छा question है, चलो करके मैं आपको दिखाता हूँ इसको थोड़ा सा वक्त देना पड़ेगा आपको करने के लिए देखिए, हमसे इन लोगों ने पूछा क्या है? हमसे इन लोगों ने पूछा है, mode of A cross B का मान पूछा है तो हम जानते हैं कि भाई, A cross B equal to होता है, mode A, mode B, sin theta और n cap यह हुआ करता है, तो एक काम करो, लगे हाथो, mode ले लो तो mode of A cross B equal to, A का mode तो A का mode ही होगा B का mode, B का mode होगा, n cap इकाई सदिस है, सबको पता है और इकाई सदिस का मापांग कितना होता, 1 हो गया तो केवल क्या बज़ गया? आपके पास sin theta का mode बज़ गया अब मेरी बात मानों क्या कर दो, दोन तरफ square कर दो दोन तरफ क्या कर दो? square कर दो तो A cross B का square equal to, यह हो गया A का square B का square, और mode sin theta का square अब भई, mode लगाओ और square करो, तो कोई मतलब होने वाला नहीं है क्योंकि mode भी positive करता है, और square भी positive करता है तो मतलब square के उपर mode का असर नहीं होता, कुल मिला के तो sin square theta, अरे जो खुद में positive है, उसको mode का क्या असर होगा है न, तो sin square theta के उपर mode लगाने का कोई मतलब ही नहीं है तो, का आपने क्या किया? आपने square ले लिया तो एक line लिख लो आप लो, reference के लिए sin theta का square, mode का square, तुम कहोगी न, सर आपने यहाँ पर mode का square किया, तो sin theta के mode का square कितना होता है, बच्चों? sin square theta, अब देखो a cross b का square equal to a square का mode, b square का mode, mode a square, mode b square, बच्चों sin square theta equal to 1 minus cos square theta, तो एक नया formula बनने वाला जबरदस्त भाई साब, यह हो गया कितना, mode a square, mode b square, minus, इसका गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, देखो, यह आएगा, mode a square, mode b square, cos square theta, तो यह मैं क्या लिख सकता हूँ, यह लिख सकता हूँ, mode a cross b का square, यह हो गया, a square, b square, a का mode b का mode, इसका square, minus, ध्यान से देखो, यह क्या है, यह है, a dot b का square, क्यों, क्योंकि a dot b कितना होता है, mode a, mode b, cos theta का square, ठीक है, तो अब आपको क्या चाहिए था, आपको चाहिए था, mode a cross b, और आपको a dot b given था, बस तो answer आपका आने वाला है, इस question में, तो सबसे पहले यह एक जबरदस्थ फॉर्मूला है, यह चीज, मतलब, mode a cross b का square, equal to, mode a square, mode b square, minus, mode a dot b square, मैं इसको कैसे याद करके बैठता हूँ, ऐसे directly याद कर पाना थोड़ा मुस्किल है, तो मैं इसको इस तरीके से याद करके बैठता हूँ, कि, देखिए, मैं इसको इस तरीके से याद करके बैठता हूँ, कि, a cross b का square, इधर से यह minus plus में आ जाएगा, तो a dot b का square, equal to, mode a square, mode b square, okay, a cross b का square, plus a dot b का square, equal to, mode a square, mode b square, अब अपना question करते हैं, जो अपनको question दिया गया है, उसका देखिए क्या है, question में कहे रहा, mode of a cross b की आपको value बतानी है, तो मतलब आपको mode of a cross b की value बतानी है, और a दिया है, 10, b दिया है, 2, चलो solve करते हैं, okay, तो आपको इसकी value बतानी है, mode a cross b की, आज ओ इस formula से, तो mode a cross b का square, equal to, mode a square, mode b square, mode a square, 10 का square हो जाएगा, 100, ये देखे, 100 हो गया, और 4 का square कितना हो जाएगा, 16, 2 दिया है कि 4 दिया है, 2 दिया, एक मिनट, हाँ, 2 दिया है, तो 2 का square कितना हो जाएगा, बच्चों, 4, minus a dot b का whole square, देखे, 400 हो चुगा left में, और a dot b आपको कितना दिया, 12, तो 12 का whole square कितना हो गया, 144, तो 100 गुने 4, 400, और minus 144, भाई साब कितना आएगा, 256, तो mode a, cross b, का square equal to आगया, बच्चों, 256, तो mode a cross b, कितना हो जाएगा, 256 का under root, कितना हो जाएगा, 256 का under root, हो जाएगा, 16, 16, plus minus मत लेना, क्योंकि mode हमेशा positive होता है, केवल plus में ही आएगा, ओके, तो इसका answer कितना हो गया, 16, तो मैं इस question को कहूँगा, यह एक अच्छा question है, बहुत ही ब्यारा question है, I would like this question to say as good question, and definitely, this question need to be asked in the test paper, जो मैं test paper बनाऊँगा, उसमें question रहना चाहिए, अगला देखे, कह रहा है, बहुत ही simple question, फिर से सुरू हो चुके है, दोनों के योगफल के अनुदिस मातरक सदिस, तो दोनों का योग कर लीजे, और योगे के अनुदिस क्या निकालीजे, मातरक सदिस जोड़ करके, अगला question जिसकी मैंने बात की थी, विस्थापन दिया गया है, और बल दिया गया है, कहरा कारे निकालो, तो बहुत ही simple, भाई सब क्या formula होता है, डबलो इकुल टू एफ इन्टू डी, अगला question है, कहरा है, ए प्लस बी का मॉड बराबर, तो दोनों का वर्ग ले लो, दोनों का वर्ग लेने के बाद, मैंने बताया था, कि सदिस के परिमाण का वर्ग, सदिस के वर्ग के बराबर होता है, तो ये सदिस का वर्ग कर दीजे, इसको open कर दीजे, A square से A square, B square से B square, cancel 4A B equal to 0, और A dot B equal to 0 आजाएगा, मतलब A और B परस पर लमवत होंगे, अभी आपको थोड़ा डिफिकर्ट लगेगा, बढ़ जब आप करने बैठोगे, तो उड़के बनेगा, दोन्ट वरी, चलिए, next question देखे, ये लो भाई साब, बिल्कुल simple question है, A और B के बीच का कोण है, कुछ नहीं है इस question में, अगला question भी कोण निकालना है, कुछ भी नहीं है इस question में, अगला question है, दो सदिस इस प्रकार है, कि A दिया है, B दिया है, और A cross B दिया है, low, तो अब इस बार A और B के बीच का कोण लगाना है, तो कौन सा formula लगाओगे क्योंकि A cross B दिया है तो अब ये वाला formula नहीं लगेगा cross वाला अब formula आपका लगेगा sign वाला तो sign theta का formula मैंने आपको लिखाया था ना कहीं पर दो सदिसों के बीच के कोण के लिए sign theta का formula अपने जो पढ़ा था वाला formula लगेगा कहा लिखाया भाई sign theta का formula मुझे तो याद है हाँ ये लिखाया formula ये देखिए ये वाला formula लगेगा क्यों क्योंकि आपको cross product दिया है और cross product देने के बाद आपसे sign theta की requirement कर रहा है तो sign theta के लिए आपको formula लगेगा formula याद कर लो बहुत सारे formula इस chapter में sign theta is equal to mod of a cross b divided by mod a mod b ये होता है formula और n cap का formula होता है a cross b upon mod of a cross b दोनों में थोड़ा सा confusion रहता भाईया अच्छे से याद कर लेना चलिए next question देखे कहरा दो सदिस इतने इतने दिया है इनके बीच कोण की कोज्या गयाद करनी भाईया कोज्या का मतलब cost theta तो cost theta का formula जिंदावाद अगला समानतर शट फलक आ गया शट फलक भीया अभी हम नहीं करवा रहे हैं अभी बाकी के questions करवा रहे हैं है ना और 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 हाँ फिर इसके बाद a और b लंबवत है तो सिद्ध कीजे तो ये आप कर लेंगे क्योंकि सदिस का परिमार का वर्ग बराबर सदिस का वर्ग हां question number 24 विस्थापन और बल दिया गया है तो ग्याद कलिकुल मिला कि एक random type के question दिये है कुछ यहां कुछ वहां अब जैसे कह रहा है दो सदिस और a और b जिनके परिमार समान है प्रतेक का परिमार ग्याद कीजिए उनके अधिस गुड़न फल 9 by 2 है और जिनके बीच का आएगा जब आप करने बैठोगे तो उड़कर के question बनेगे ठीक ना चली अब देखिए दो चीजें और बचती है last में एक है त्रिभुच का छेतरफल और एक है समानतर चत्रहुच का छेतरफल तो दो फॉर्मूले और लिख लीजे एक है पहला है त्रिभुच का छेतरफल कैसे निकालते हैं तो त्रिभुच का छेतरफल निकालने का तरीका समझो बच्चो अगर आपके पास ये कोई सदिस दिया गया है A B त्रिभुच की एक भुजा है A B सदिस और दूसरी भुजा आपके पास दी गई है कितनी A C सदिस ये C point है क्योंकि A B C ऐसे ही तो बनता है त्रिभुच तो अब ये क्या बनेगा त्रिभुच बनेगा जिसकी सनलगन भुजाए A B है और कौन सी है A C है तो त्रिभुच का छेतरफल का फॉर्मूला याद करो area equal to 1 upon 2 लगाना मत भूलना 1 upon 2 A B cross A C mod के अंदर A B cross A C मतलब दो भुजाएं लोगे एक लोगे A B एक लोगे A C दोनों का cross product करके क्या कर देना उनका mod ले लेना और दोनों से किस से 2 से divide कर देना ये हो गया अब इसके बाद दूसरा question आता है समानांतर चतुर भुच का छेतरफल तो क्या आएगा answer बच्चो अब ध्यान से देखो अगर इसी त्रिभुच को तुम पकड़ करके इधर की तरफ rotate कर दो फोल्ड कर दो तो इधर फोल्ड कर दोगे तो कैसा बन जाएगा ये इधर बन जाएगा ये और यूं आ जाएगा मतलब यही तो बन गया समानतर चतुर इंटू AC एबी इंटू AC तो ये बनेंगे आपका समाना अंतर चतुर भुच का छेतर फल तो क्या होता है समाना अंतर चतुर भुच का छेतर फल आपको निकालना है किस तरीके से निकालना है सीधे सीधे क्या करना है दो उसकी आसन भुजाओं का गुडन फल कर दीजिए है असन्द भुजाएं, सदिस इतने और इतने को निरूपित करती है भाई साब, तो समानतर चत्रभुज का छेतरफल, एक भुजा A है, एक भुजा B है, तो बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, क्या होता है, फॉर्मुला, अरे एक बटे दो मत लिखो भाई, ये समानतर एक बटे दो की जरूरत नहीं, बच्चो, ये त्रिभुज का एरिया निकाल दिया गल्थी से, यहाँ पर 1 अपॉन टू नहीं आएगा, मिस्प्रेंट हो गई थी, उसने लिख दिया इस तरीके से, तो अब आपको करने क्या है, अब आपको करने है, ये सारे के सारे क्वेस जैसे ये देखे क्या है, ए है, बी दिया है, टू ए क्रॉस, टू भी क्रॉस ए निकालना है, तो दो का मल्टिप्लाई करके दोनों सदिस जनरेट कर लीजे, फिर इसके बाद गुणा कर दीजे, इसी तरीके से बी क्रॉस टुए है, ये भी आपको बड़े आसान से बन लोगे, उसके बाद इसका क्या निकालोगे, मौड एनिकी, इसका मापांक निकालोगे, ये देखो, इसके सदिस मातरक सदिस, तो कोई यूनिट वेक्टर निकालना है, कोई बड़ी बात नहीं, ये तो सब आप से बनी जाएगा, ओके, अब लास्ट चीज जो कहलाती है, ज उपर कितनी चाया पड़ेगी, ये वाला हिस्सा तो इसके उपर ही है, ये वाला हिस्सा इसके उपर आएगा, अगर उपर से टॉर्च मारोगे, तो इतनी पड़ेगी इसकी चाया, ये कहलाता है प्रच्छेप, कुछ नाम दे दो इसका, इसका नाम दे दो M, पर इसका नाम जिस पर प्रच्छेप पड़ेगा वो नीचे रहेगा और उपर क्या रहेगा दोनों का बिंदुगुडन a.b upon mod b दूसरा देखो b का a पर प्रच्छेप b का a पर प्रच्छेप equal to क्या हो जाएगा a.b upon नीचे के आएगा mod of a बस दो फॉर्मूला कर लिजिए इसके बाहर प्रच्छेप का प्रच्छन नहीं आएगा जो प्रच्छेप का प्रच्छन आएगा वो इसी फॉर्मूले से आएगा चलिए तो यहाँ पर वेक्टर एक बाहरी तौर से एक मोटे तौर पे सारा का सारा अपनने कंप्लीट कर दिया है और इसके बाद भी अगर आपको कोई questions आते हैं कोई doubt आते हैं तो आप जरू doubt में हमसे पूछिएगा doubt तो चलते ही रहेंगे तो श्री आपको क्या करना है यह जितनी आपको मैंने sheet दी है भी sheet पहुंच गई आपके पास न यह पूरी की पूरी sheet आज आपको बैठ करके पूरे full confidence में full motivation के साथ आपको इस sheet लगानी है और ज्यादा से ज्यादा question करने है जो question आपको नहीं गोला लगाईए उनको अपन बाद में solve करेंगे ठीक है और इसमें काफी सारे questions है इनको आप पूरे तरीके से हल कीजिए done आपका vector almost लगभग लगभग खतम हो गया है और कुछ जो question बचे उनको मैं अलग से करवाऊंगा चलिए धन्वाद तो आज के लिए इतना ही मित्रो class को off करते हैं जय हिन जय भारत